हेलो नमस्कार, जय हिंद साथियों, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं paramedical के number one YouTube channel Total Learning पे। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि bihar paramedical का फर्स्ट सीट अलॉटमेंट रिजल्ट यहाँ पे जारी कर दिया गया है। अगर आप लोगों ने अभी तक से नहीं चेक किया है तो मैंने ऑलरेडी इसके ऊपर वीडियो बना रखी है कि किस तरीके से आप सीट अलॉटमेंट रिजल्ट को डाउनलोड कर सकते हैं, यानी किस तरीके से आप चेक कर सकते हैं कि आपको कॉलेज मिला है कि नहीं मिला है, है ना। आप चेक कर सकते हैं, मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, चैनल पे मिल जाएगा, या फिर आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या वीडियो खत्म होने के इस वीडियो के लास्ट में आपको स्क्रीन पे शो कर देगा, आप उस पर टैप करके उस वीडियो को देख सकते हैं। फिलहाल बच्चों के मन में ये डाउट है कि सर अब तो कॉलेज मिल गया है, अब मुझे बताइए कि कॉलेज में कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट लेकर के जाना है, है ना। सर एडमिशन के समय क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेगा, आपको रेडी कर लेना है दोस्तों, है ना, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो आइए मैं जो ऑफिशियली, अ, जो ग्यारह डॉक्यूमेंट्स है मैं उसको बताने वाला हूं, जिसको आपको लगेगा ही तो लगेगा, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट है उसको और ज्यादा बताऊं कि इसको रखना ही रखना है, ठीक है। फिलहाल चलिए आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और दोस्तों के बीच में शेयर जरूर करिएगा, क्योंकि आपको पता है कि हमारे संस्थान का रिजल्ट तगड़ा रहने वाला है, ठीक है। और D M C H, P M C H, N M C H में तो भैया आप Total Learning के स्टूडेंट मिलने ही वाले हैं इस बार, ठीक है। चलिए आइए यहाँ पे बात करते हैं। देखिए अगर आप paramedical मैट्रिक लेवल पे हैं तो आप माध्यमिक स्तरीय वाला जो भी है, देखिए देखिए माध्यमिक स्तरीय या फिर आप जिस भी क्लास में पढ़ रहे हैं उसका प्रमाण पत्र, अंक पत्र और प्रवेश पत्र, जो कि किसका होना चाहिए, अगर paramedical भरे तो paramedical का, paramedical मैट्रिक भरे तो उसका, है ना। उसी तरीके से यहाँ पे भी लिख दिया है इंटरमीडिएट स्तरीय या सम-, समकक्ष पास होने की, अ, प्रमाण पत्र, अंक पत्र और प्रवेश परीक्षा, जो कि paramedical का होना चाहिए, ठीक है, स्पेशली ये paramedical वालों के लिए। फिर उसके बाद जो तीसरा डॉक्यूमेंट लगने वाला है, यानी आप लोग का दूसरा, बाकी है ना, एक जाति प्रमाण पत्र लगेगा, ठीक है। उसके बाद इनकम सर्टिफिकेट और जो ईडब्ल्यूएस है तो ईडब्ल्यूएस भी उनको लगेगा, ठीक है। <clears throat> कैरेक्टर प्रमाण पत्र अगर है तो बनवा लीजिए, अगर बनवाना पॉसिबल है तो बनवा लीजिएगा, वैसे इतना इंपॉर्टेंट तो है नहीं, लेकिन दोस्तों बनवा लीजिएगा, ठीक है। चलिए इनकम हो गया, वो ईडब्ल्यूएस वाले के लिए था इनकम, आ, ये इनकम प्रमाण पत्र, ठीक है, यानी कि आय प्रमाण पत्र हो गया। अगर आपने अभी तक से नहीं बनाया तो अप्लाई कर दीजिए, अप्लाई कर दीजिए, आ जाता है लगभग दस से बारह दिन में आ जाता है। ऑनलाइन इसका सिस्टम है अप्लाई करने का, आज ही रात में अप्लाई कर दीजिए, आपको नौ तारीख से स्टार्ट होगा, चौदह तक चलेगा, तो कहीं ना कहीं बीच में आ जाएगा। फिर देखिए आवेदन का पार्ट ए और पार्ट बी दोनों होता होगा, आप उसको ले लीजिएगा। फिर फोटो लगेगा, जिस समय आपने फॉर्म में अप्लाई किया था वही फोटो आपको दस गो लगेगा, ठीक है, ले लीजिएगा दस गो, ठीक है। चलिए यहाँ पे आप बिहार के मूल अस्थाई या यानी कि निवास प्रमाण पत्र कहा जाए तो वो लगेगा, है ना, अस्थाई वाला, अस्थाई वाला ध्यान रखिएगा। और ये सब स्टार है, है ना, जो भी भरे होंगे जिसके माता पिता नौकरी में है या फिर वगैरह वगैरह, जो डिजेबल कोटा से उनको डीक्यू का सर्टिफिकेट लगेगा, ठीक है। बाकी वहाँ पे मेडिकल भी इनका होगा, ठीक है, उनका मेडिकल भी चेक होगा। फिर उसके बाद दसवां नंबर आधार कार्ड लगेगा, ठीक है। ये टोटल डॉक्यूमेंट से आधार कार्ड कैसा लगेगा बाबू, तो वो डुप्लीकेट लगेगा, लेकिन ओरिजिनल भी रखना है, सारे के सारा डुप्लीकेट, सारा का सारा ओरिजिनल भी आपको रखना है, ठीक है। यहाँ पे ध्यान ध्यान दे दिए ना, चलिए बाकी और कुछ डॉक्यूमेंट्स उतना खास है नहीं, ठीक है, बस जो इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट था मैंने आपको बता दिया। हाँ, इसके इसके साथ ही साथ इसके बाद भी और कोई डॉक्यूमेंट्स मैं बता देता हूँ। इसके बाद इसके बाद जो डॉक्यूमेंट्स है वो आपको रैंक कार्ड है, ठीक है। उसके बाद आपका जो रैंक कार्ड है, ठीक है, ध्यान रखना रैंक कार्ड है ना। इसके बाद का जो डॉक्यूमेंट्स लगेगा वो बता रहा हूँ, रैंक कार्ड। फिर उसके बाद डॉक्यूमेंट लगेगा, एडमिट कार्ड तो हो गया ना, rank card, seat allotment result है ना, सीट अलॉटमेंट जिसमें आपका कॉलेज चॉइस हुआ है, जो डाउनलोड करिएगा वो किस तरीके से डाउनलोड करना, वीडियो देख लीजिएगा, ठीक है, है ना, लिख लीजिएगा सीट अलॉटमेंट अलॉटमेंट रिजल्ट, है ना, सीट अलॉटमेंट रिजल्ट ले लीजिएगा, बस इतना काफ़ी है, है ना, इतना ही डॉक्यूमेंट्स आपको लगेगा, यही दो गो एक्स्ट्रा हो जाता है, ठीक है। और बाकी आप अपना पूरा डॉक्यूमेंट्स लेकर के जाइएगा, कुछ घटे बढ़े के लिए आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। विद्यार्थी है दोस्तों, विद्यार्थी जीवन में यही चीज़ करना रहता है, ठीक है। आशा करता हूं कि आपको सारे लगभग डॉक्यूमेंट्स पता होंगे, जो ऑफिशियली था लिखा हुआ वो भी बता दिया, और जो आपको एक्स्ट्रा लगेगा वो भी मैंने बता दिया, जो बच्चों के माध्यम से मेरे को पता लगता है। अब बहुत सारे बच्चे कहते हैं सर फी कितना लगेगा, एडमिशन के टाइम फी लगेगा, तो भैया यहाँ पे फी नहीं लगता एडमिशन के टाइम, ठीक है। हाँ, एडमिशन के टाइम फी नहीं लगता है लड़कियों को, ठीक है। हाँ, वहाँ पे आपको खाने का चार्ज, हॉस्टल का भी चार्ज आपको नहीं पे करना है, ठीक है, बस केवल खाने का चार्ज लगेगा। जो भी 2000, 1800, 1500, सबका अलग अलग जगह का अलग अलग प्लेस का अलग अलग चार्जेस है, जिसको हम लोग मेस चार्ज के नाम से जानते हैं, ठीक है। बाकी ड्रेस व्रेस वो आप आपका जिम्मेदारी है, है ना, वो सब चीज़ उतना डीपली हम लोग नहीं जाएंगे। बाकी अंदर जाइएगा, अगर चार्ज भी लगेगा दोस्तों तो आप जैसे टेंथ ट्वेल्थ में फॉर्म भरते समय जो चार्ज लगा था, है ना, है ना, रजिस्ट्रेशन कराते समय जो चार्ज लगा था उस कदर चार्ज लगता है। ये नहीं कि भैया दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार, तीस हज़ार ऐसे लगेगा, ऐसा कतई नहीं लगेगा। पाँच हज़ार, छः हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार ऐसे ही लगता है, लगेगा भी तो, ठीक है। बाकी यही इन्फॉर्मेशन वीडियो था जो बच्चों को देना था। तैयार रहिए आप लोग, डीवी कराइएगा। डीवी नौ से लेकर के चौदह तक के बीच में कभी भी अपने सेंटर पे जा सकते हैं। उस वीडियो के माध्यम से मैंने बता दिया है कि आप लोगों का कहाँ पे डीबी होगा, आप लोगों का कहाँ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, ठीक है। जरूर वीडियो को देख लीजिए, साइड में आप लोग को दिख रहा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।